अब शॉर्ट्स को पाउंडरीज में तब्दील करने में खासी मुश्किल आईगी तो जो पी खेत रुशा है ओ क्या केन थी स्वीप किया कोई माफी नहीं जेन बास को बल्लो बास की गलती फील्डर की खुशी चलिए वापस और ये गई विकेड नया बल्ले बास आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर खरा उत्रेगा एक पील्डर बिल्पिल तयार गील्ड को पकड़ने के लिए रचनात्मत तरीके की बल्ले बास ही कमाल है भई स्टंपिंग के लिए जोरदार अपील लगता ऐसे दोबारा देखना पड़ेगा काफी करीबी मामला तीसरे अंपाइर को रेफर किया गया है और बल्ले बास को सुरक्षित घोचित किया गया कीपर हताश नजर आते हुए ये बहुत बड़ी विकेट हो सकती थी लेकिन वो बॉल को पकड़ ही नहीं पाए खेल दिया सीधा फील्डर की उपर से टपा खाया और चौका आगे बड़े और उठा दिया उनसाइड की तरफ गेंडास की अंतिम गेंड को मिला बल्ले का रिटर्म गेफ चौके के सार मीडियम पेस का प्रेयोग कर रहे है ताकि विपक्षी टीम के रनों पर अंकुष्ट लगा सके काश इन फील्डर के पास एक हलिकॉप्टर होता नहीं तो भाईया ये गेंड रुपने वाली नहीं है गेंड सीधा फील्डर के हाथ में मानो कह रहे हो आईए आपी का इंतजार था बल्ले बाज निराशा पूरुवक वापिस जाते हुए इसको बेसिक प्रिकिट खेलना चाहिए बस अपना नैच्रल गेम खेले इस गेंड पर स्वीप किया नजातक से लगता है बॉल्ड बाउंडरी तक जाएगी ओ चली गई चार रन गेंड को भेजा है हवा के रास्ते से आफसाइट बाउंडरी की हो लगता है हुआ है कि रास्ती है बेन कौ पतर है सी जास्ते हैंडरी की समाब्टित दन दनाती हुई गेन जा रही है धर्टी पर कोई ऐसा नहीं जो उसे रोखपा है ये लगाया बल्लेबाज में सुन्दर सुई गेन बल्लेबाज के उपर से उड़ती हुई पाउंडरी की ओर भाई साब पाउंडरी के उपर से लुपर से लुपर द्रीबाज जीदा गेंद हवा में और एक सुरक्षित हातों ने गेंद को लपक लिया कहानी खता ओ काफी जल्दी खेल दिया और बल्ले का किनारा लगता हुई और गेंद बाउंडरी की ओ आगे बड़े और ये शॉट सीधा स्टेंट के अंदर स्टेंट की पिछ तक आए और कोशिश की लॉफ्टेड रिवर स्वीप करने की इनको कुछ अलग करने का प्रयाज नहीं करना चाहिए ये साजेगारी की क्या धुवादार शॉट लगाया है अब तो गेंट दर्शकों को ही ढूननी पड़ेगी इस बार गेंट के नीचे आये और लॉफ्ट कर दिया छे रन के लिए ओवर की अंतिम गेंट पर बल्ले बाजिस ओवर से बहुत खुश होंगे गेंट बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर क्या गोली की तरह शॉट लगाया है लंबा उचा लजाने कहां गेंट गिरेगी गेंट की पिछ तक आये और कोशिश की लॉफ्टेड रिवर स्लीप करने की इस गेंट को कोई नहीं रोख सकता ओ काफी जल्दी खेल दिया और बल्ले का किनारा लगता हूँ और गेंट बाउंडरी की हो इस पारी की बहतरीन बैटिंग पचास रन की साजेदारी पूरी ओ ये चौका होगा अच्छी डाइफ फील्डर जोरा लेकिन टाइम नहीं कर पाए किया शॉट लगाया है फाडू शॉट जो आसानी से स्टेंट्स तो क्लियर कर जाएगा ये लगाया बल्ले बाज में सुन्दर स्वील्ड अच्छा लगता है इन दोनों को क्रीज के छोर पर देखते हूँ हमेशा भरपूर मनों रहा है कमाल का नुमान लगाया ग्याप ढूंडा और लगाया एक लॉफ्टेड और स्टेड राइब इस स्पेल में अच्छा ताल मेल बनाने में काफी संघर्ष करना पड़ रहा है आगे बड़े और उठा दिया उनसाइट की तरफ इस गेंद के साथ हुई टाटा बाई-बाई अंतिम गेंद पर लगा चौका कि लगता है बॉलर के लिए महेंगा उवर साबित होगा कि पींडर्स मैदान में जा रहे हैं कि पाउंडी लाइन से पहले एक टकपा खाया उम्दा टाइमिंग क्या ये बाउंडरीस की है ट्रिक होगी इस पेल में अपनी माइन और लेंज पर ने अंत्रों नहीं रख पा रहे हैं हो रही है बाउंडरीस की बर्शा याची इंद की पिछ पर आयो रोड़ाद सामने पहाड समान लक्षे है बास उम्मीद करते हैं जेंद बास ने ओवर्ट स्टेक किया बैदान पर बल्ले बासी टीम को मिला एक मजबूत विपांच अब समय है जादा रन बटोर ने कार क्योंकि मिल गई है फ्री हिट बड़े शॉट के लिए स्विंग किया है लेकिन चूके फ्री हिट से कोई नाभ में ने पाए बॉलर की विश्वास भरी अपील पर अमपायर प्रभावित नहीं अपील को नकार दिया दो रन के साथ बल्ले बाजे टीम ने शुरुआ करी एक पार गें बांडरी में एक और चौका गेंबाज में अपने सारे हत्यार आजमा लिये हैं लेकिन कुछ काम नहीं कर रहा जो दर्शकों को हो पसंद वही शौट खेलेंगे छे रन लगता है उसको इस गेंद के लिए वार्णिंग मिलेगी क्योंकि उसने मानने उचाई से उपर गेंद फेकी है इस ओवर में बहुत धीली गेंबाजी हुई एक महगा ओवर जिसका खाम्याजा इनको भुगतना पड़ सकता है ओन साइड पर प्लिक किया इस बार कुछ और रनों के लिए अविश्वस्मिय फील्डिंग दर्शक भी हैरान दो रन शांदार तरीके से पहला रन तेजी से भागे और दूसरा रन भी पूरा किया इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से फील्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के ऊपर और खाते में एक रनका और इजाफा अच्छा सिंगल स्टंपिंग के लिए जोरदार अपील लगता ऐसे दोबारा देखना पड़ेगा काफी करीबी मामला और यह आउट हो सकते हैं तीस रेंपा ऐसे फैसली के लिए पूछा गया है यह आउट है या नौट आउट जरा देखिये इन हातों को क्या फुर्ती से स्टंपिंग किये कीपर में और यह गई विकेड नए बल्लबागा टैच्छ पर आएं इंतजार किया जमाया यह लॉक्टिव ड्राइव लॉंग और शेतर की उपर से क्या गेंद बाजी की है बॉलर ने यह गई एक और विकेट फील्डर ने सही अनुमान के साथ कैच को पकड़ा पैट्रिक लेने का मौका है अगर वो इस गेंद पे विकेट ले लेते हैं तो इस दुनिया में कोई ऐसी क्रिकेट पिच नहीं है जो इस शॉट को रोक सके लगता है गेंद बाज को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेंद पे ही चौका क्या शॉट लगाया बल्लेबाज नहीं इस बार गेंद के नीचे आया और लॉफ कर दिया चे रन के लिए ओवर किया अंटिम गेंद पर स्पिन का समय आकरमण के लिए आ रहे हैं ओफ स्पिनर बेलेबाज ने हलका सा कुछ किया और गेप मिला डीप स्कुएर में दो फील्डर्स के भी ओ ये इच्छा नहीं हुआ भीया इस नो बाल ने बैटिंग टीम को तोफ़ा दे दिया बलेबाज को चौका के रख दिया भीया अब क्या होत पच्छता है जब चिडिया चुक गई खेट आसान कैच दे दिया अपने फिल्डर को नया बलेबाज आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर खरा उतरेगा स्वीप किया कोई माफी नहीं के इंद बास को बलेबाजों के लिए कोई जगा नहीं एक और विकेट गिरी क्या जबरदस्त कैच फील्डर बहुत बहुत खुश पैट्रिक लेने का मोका है अगर वो इस गेम पे विकेट ले लेते हैं तो एक के पीछे एक ये खोई उन्होंने एक और विकेट इसको बेसिक प्रिकेट खेलना चाहिए बस अपना नैच्रल गेम प्रिए गेल फील्डर के हाथों में और सीधा वापस फिरका बड़िया रनिंग सुरक्षिर क्रीस में वापस आए खेल दिया है सीधा फील्डर के हाथों में बालिंग साइड की आकरामक शुरुवात चलता किया डग पर बल्लेबास को नया बल्लेबास अब समय है स्कोरिंग की गती को बढ़ाने का आपसाइड का आकरमन पर करार स्पिनर ने पकड़ी है गेम ये किया हवाई पायर क्या ये इनको भेंगा पड़ेगा फील्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के उपर जोरदार अपील बॉलिंग टीम द्वारा मगर अपायर ने बल्लेबास के पक्स में दिया निरने गेम बास द्वारा दुर भागे पूर गलते ही अमपायर ने बैटिंग टीम के लिए नो बॉल करा दी इस बार पुल्चोट के लिए गए है बहुत धीला प्रयास आशा करते हैं आने वाली गेंदों में ऐसा नहीं खेलेंगे आसानी से दाइरा क्लियर किया अपने इस लॉग वान पे लगाए शॉट के साथ अच्छी शुरुआत थी लेकिन अंत भी जल्दी कैच आउट पहली गेंद पे विकेट खोया कैच बल्ले बास को एक एक रंग के लिए अच्छी खासी लडाई करनी पड़ रही है बहतरीन प्रदर्शन फील्डर्स द्वारा बल्ले बास का खाता खुला इस सिंगल के साथ ये है एक जबर्दस शॉट स्वीप किया फूर्ती से ओ क्या शॉट था तर्शक दीवाने हो गए है तलाईयों का अच्छा इस्तमाल गेंद को पुचाया सीधा स्टैंड्स में ओवर की समाप्ती पर गेंद बास तैयार अंतिम रोमान चक ओवर फैंकने के लिए बल्ले बास ने हुप किया और ये शॉट बल्ले के बिल्कुल बीच से गेंजारी ये बाउंडरी की और उसी के साथ पारी की समाप्ती भी हुई इससे जादा आलिशान नहीं हो सकता फील्डर्ज ने रोक रोक के रनों को रोक दिया है बल्ले बास की अच्छी सूच बूच आसानी से एक रंड पुरा किया है अब बाईर ने वाइड बॉल का इशारा किया गेंजारी की नकल डिलिवरी सीधा हेल्मेट पे रहा करती हुई कवर्स की उपर से खेलना चाते थे लेकिन अंत में स्क्वेर के तरफ खेला दर्शकों की नजरें भी चली गेंद के साथ हमाई यात्रा पर जबरदस्ट छेरन अंते मोवर में गेंजा रही है बाउंडर क्यों और ये स्लाइस कर दिया छेरन के लिए बहुत बेहतरीन स्ट्रेट ड्राइफ खेला कॉपी बुक स्टाइल में विजेता टीम का क्या आपको दर्शन रहा इस परिणाम से वे बेहत खुश होंगे झाल झाल झाल